Hello friends and welcome back to a new vlog. अभी बज गए हैं सुबह के साढ़े चार और आज है karwachauth. और आज पूरा दिन जाने वाला है बहुत ही ज़्यादा बिजी क्योंकि पूजा की भी तैयारी करनी है और फिर रात को वेट करना है चांद निकलने का। तो खैर दिन की शुरुआत हो चुकी थी, थोड़ा सा सामान मैंने ऑनलाइन ऑर्डर किया था वो डिलीवर हो गया था और उसके बाद टाइम आ गया था नीर और विनायक के ब्रेकफास्ट का। और आज ब्रेकफास्ट में था कर्ड, गोभी का पराठा, साथ में थोड़ा सा बटर और लड्डू। और नीर की नज़र थी सीधा लड्डू पे, गोभी के पराठे को उसने कर दिया था इग्नोर और सबसे पहले टेस्ट किया लड्डू। और सच में टाइम कितनी जल्दी बीत गया पता ही नहीं चला। कथा सुनने का टाइम हो गया था और साथ में पूजा भी, और हमें असेंबल होना था गार्डन में।
आप नीचे मेरे को क्यों लेके गए पूजा के?
हेल्प के लिए, हेल्प के लिए।
हेल्प तो आप, मेरे को लग नहीं रहा था मेरे से कोई हेल्प ले रहे थे।
क्यों? आप संभाला था, आपको संभाला था, मोबाइल आपके पास था
सामान ही उठा रहे थे। आसन बिछाना,
वो तो आप ही
और वो नीचे चद्दर वगैरह बिछा, तो आपके काम थे वो।
आसन उठाना, हेल्पर थे आप मम्मा के आज।
हेल्पर, सारे बच्चे हेल्पर बन के आते हैं।
अभी एक लड्डू मिल सकता है?
सेब खा लो पहले आप अपना। सारे बच्चे थे वहाँ पे अपनी मम्मियों के साथ,
वीडियो भी बना रहे थे बच्चे।
एक दो बच्चे थे वो भी वीडियो बना रहे, मेरे को लग नहीं रहा था कि उनके बच्चे थे वो।
किनके बच्चे थे वो?
उन्हीं के बच्चे थे जो मम्मियाँ बैठी हुई थी।
ऐसे नहीं,
सारे बच्चे होते हैं हेल्प कराने के लिए।
सारे सुन, कुछ मम्मियों के बच्चे थे। आप उन, उन कुछ में ना होता तो क्या होता?
यहाँ पे चांद निकलने का टाइम था आठ बज के पाँच मिनट, लेकिन हमेशा की तरह पूरे चांसेस थे कि लेट निकले। काफ़ी सारा टाइम था तो बस मैंने बना दिया था डिनर। और डिनर में आज बनाया था मटर पनीर और साथ ही में अजवाइन और जीरे वाले आलू। और डिनर का मेन्यू डिसाइड किया हुआ था नीर ने। जीरा अजवाइन वाले आलू बहुत ही ज़्यादा सिंपल होते हैं, कभी आपको मौका लगे तो ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत टेस्टी बनते हैं। मटर को मैंने ऑलरेडी बॉईल कर दिया था मसाले में, दो से तीन विसल के बाद इसमें डाल दिया था पनीर और साथ ही में थोड़ा सा धनिया गार्निश के लिए। और चांद अभी भी नहीं निकला था, लेकिन नीर के पेट में कूद रहे थे चूहे, तो डिनर नीर को ही दिया पहले। खा के बता दो कैसे बना, क्योंकि मैंने अभी टेस्ट नहीं करा, आपने इतना शोर मचा रखा था ना।
सच्ची में
हाँ हाँ, मैं कैसे टेस्ट कर सकती हूँ भैया, अभी व्रत थोड़ा ना हमारा वो हुआ है पापा और मेरा, तो टेस्ट करके आप ही बताओगे सही बना है।
अच्छा हाँ,
आ, आलू भी टेस्ट करके बताओ, कोई नमक वमक ज़्यादा कम है तो सही है।
मजा आ रहा है,
अब रायता भी टेस्ट कर लो, रायता रायता ठीक है, नमक वमक सब कुछ बढ़िया। चलो जी, चलो ठीक है।
मजा आ रहा है। गाइस ये देखो, पता नहीं क्या हड़बड़ हो रही है, चांद बाहर निकल है, बोल रही है मम्मी हैवी चुन्नी है, पापा ने उधर कुर्ता पहन लिया अपना, और दोनों बोले जा रहे मैं हमें जल्दी खाना है, हमारा व्रत है, प्यास लग रही है।
इसको मैं ऐसे ले लेती हूँ।
पता नहीं क्या क्या बोल रहे दोनों।
तो आखिर जिसका इंतज़ार हो रहा था सुबह से वो आ ही गया था टाइम और बस फटाफट से हमने अपना व्रत तोड़ा और उसके बाद थोड़ी देर किया फ़ोटो सेशन। और इस बार कमाल भी हो गया क्योंकि चांद हमें देखने को मिल गया था बिल्कुल टाइम पे, आठ से सवा आठ के बीच में दिख गया था। तो फाइनली karwachauth का फास्ट तोड़ा चांद देखकर और उसके बाद आ गया था डिनर का टाइम और लग रही थी बहुत ही ज़्यादा भूख। और आप भी अगर karwachauth का फास्ट रखते हैं तो अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करिएगा। तो बस ऐसे ही था आज का हमारा दिन। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। Thank you and good bye.